करीब 16 साल पहले जो आमिर के साथ हुआ था वो फिर से उनके साथ होने जा रहा है आमिर खान और उनकी दूसरी पत्नी किरन राव ने 15 साल बाद एक दूसरे से अलग होने का फैसला ले लिया है और इसी के साथ आमिर और सल्मान का सालो पुराना किस्सा फिर से ताजा हो गया है दरसो रीना दट से तलाक के बाद आमिर की उस दौर से उभरने में सल्मान खान ने बदत की थी इस बारे में खुद आमिर ने के इंटरव्यू के दौरान खुलासा किया था आमिर खान ने इस से पहले साल 2005 में पहली वाइफ रीना दत्ता को तलाग दिया था इसके बाद वो डिप्रेशन में चले गए थे कौफी विद करन में आमिर खान ने कहा था फिल्म अंदाज अपना अपना की शूटिंग के दौरान सलमान खान के साथ काम करने का अनुभव अच्छा नहीं था मुझे वो घमंडी लगते और उन्हें मैं दूसरों का ध्यान ना रखने वाला मानता था इस कारण उनसे दूर ही रखा करता था जब मेरा रीना तता से तलाग हुआ तो मैं जिन्दगी के सबसे खराब दौर से गुजर रहा था उस दौरान सलमान खान मेरी मदद के लिए आगे आए सलमान ने इस दौरान मुझे से कहा था कि मैं तुम से मिलना चाहता हूँ फिर बात में हम दुबारा मिले हमने साथ में ड्रिंक ली और हम फिर से दोस्त बन गए और यही से एक सची दोस्ती की शुरुबात हो गए आपको बतादे कि आमिर खान ने तलाग के बाद बतौर एलमिनी अपनी पहली वाइफ रिना दता को 50 करोड रुपे दिये थे ये बॉलिवुट का सबसे महंगा तलाग था अब ऐसे में एक बार फिर से आमिर की तलाग की खबर सुन लोगों का मानना है कि क्या एक बार फिर से इस दोर से निकलने में आमिर की मदद सल्मान ही करेंगे क्या एक बार फिर से इतिहास दोहाया जायका क्या फिर से सल्मान आमि के लिए अपनी दोस्ती जाहीर करेंगे, खेर इस पर फिलहाल कुछ भी कहपाना मुश्किल है, हर रिष्टे के अलग होने का अपना एक अलग रीजन होता है, जरूरी नहीं कि जो हाल आमिर का रीना के अलग होने के साथ हुआ हो, वो किरन राव के अलग होने के दौरान भी हो टाइम के साथ-साथ इंसान और हाला दोनों बदर जाते हैं, इससे फिलहाल इतिहास दोराने पर कुछ कहान नहीं जा सकता, लेकिन ये तो तैह है कि ये वज़ा हो या फिर कोई और वज़ा हो, सलमान अपनी दोस्ती दिखाने में बिल्कुल पीछे नहीं हटते हैं, और हो स लगता है किस बार भी वो कैसे ना कैसे करके अपनी दोस्ती आमिर के लिए दिखा ही दे